आज का जो आपका टॉपिक है that is electromagnetic induction. Electromagnetic induction. Previous जो हम टॉपिक्स पढ़ रहे थे जिसमें हमने पढ़ा मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट, उसमें हमने स्टडी किया उसने हमने स्टडी किया कि जब भी करंट किसी क्लोज सर्किट में मूव करती है तो उसके कारण हमारे पास क्या बन जाता है, वहाँ पे उस करंट कैरिंग कंडक्टर में, करंट कैरिंग कंडक्टर जो है वो बिहेव करता है किसकी तरह, एक मैग्नेट की तरह। सो करंट कैरिंग कंडक्टर जो था वो बिहेव कर रहा था एक मैग्नेट की तरह। ये हम स्टडी कर चुके हैं, इसके डिफरेंट इम्पैक्ट स्टडी कर चुके हैं। अब हमारे पास एक और न्यू कंसेप्ट है, that is electromagnetic induction. Electromagnetic induction का कंसेप्ट दिया माइकल फैराडे ने, माइकल फैराडे। और इस कंसेप्ट की क्या स्टेटमेंट थी, वो ये कहता है कि जब भी एक मैग्नेट, एक मैग्नेट स्लोली मूविंग मैग्नेट को एक क्लोज सर्किट के पास, क्लोज कॉइल के पास मूव किया जाए तो उस कॉइल में करंट प्रोड्यूस हो जाती है। पहले वाला क्या कह रहा था कि अगर करंट कैरिंग कंडक्टर है वो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा, तो करंट कैरिंग, करंट मूव कर रही है तो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। तो दूसरा क्या कहता है, इसका उल्टा, कि अगर मैग्नेट को मूव करवाएँ तो करंट प्रोड्यूस होगी, करंट को मूव करवाएँ तो मैग्नेटिज्म होगा, और मैग्नेट को मूव करवाएँ तो करंट प्रोड्यूस होगी। ये कौन कहता है, माइकल फैराडे। तो उसने कहा, माइकल फैराडे ने कहा कि अगर हमारे पास एक सिंपल कॉइल हो, कॉइल हो मतलब उसमें डिफरेंट नंबर ऑफ टर्न्स हो, इस कॉइल के अंदर अगर मैं एक मैग्नेट को मूव करवाता हूं, यहाँ पे मैग्नेट की मूवमेंट करवाता हूं इन एंड आउट, ठीक है, इस कॉइल के अंदर मैंने मूवमेंट करवाई है, या इसकी ये कॉइल का सेंट्रल आपका लोकेशन है, या सिंपली आपको मैं ये कॉइल है आपके पास, इस कॉइल में, ये कॉइल में लगा हुआ है एक छोटा सा गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्या होता है भाई? What is a galvanometer? It is a device Use to measure small currents, ठीक है, डिटेक्ट करने के लिए, स्मॉल करंट्स को डिटेक्ट करने के लिए जो डिवाइस यूज होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर जो है वो लगाया है ताकि अगर कोई करंट प्रोड्यूस हो तो उसका पता हमें चल जाए। अब यहाँ पे कॉइल है तो इस कॉइल के पास मैंने एक मैग्नेट को मूव करवाया। मैग्नेट होगा तो मैग्नेट के दो पोल्स होंगे, नॉर्थ और साउथ। इसको मैंने इसकी तरफ लाया। जैसे ही ये पोल, ये मैग्नेट जो है इस कॉइल के पास आता है तो मेरा गैल्वेनोमीटर डायरेक्शन शो करता है, ठीक है, कि जैसे मान लीजिए ये आपकी करंट जो है इसमें मूव करना स्टार्ट कर देती है। किसके कारण मूवमेंट हुई? इस मैग्नेट के कारण। कैसे पता चला? अब हमने इसके साथ यहाँ पे एक और कॉइल रखी, अब इस कॉइल से ये दूर जा रहा है, दूसरे वाली कॉइल के पास आ रहा है, इस वाली कॉइल से ये दूर जा रहा है। तो यहाँ पे मैंने देखा कि जो पहली कॉइल में करंट प्रोड्यूस हो रही थी, इस वाली कॉइल में भी करंट प्रोड्यूस हो रही है, बट दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है। मींस कॉइल नंबर वन और कॉइल नंबर टू में डायरेक्शंस अपोजिट हैं। क्यों? अब यहाँ पे क्यों यहाँ पे ढूँढने की कोशिश की गई और यहाँ पे एक चीज और नोटिस की गई। देखिए नॉर्थ साउथ जो है वो टूवर्ड्स कॉइल वन जा रहा है और away from the coil two जा रहा है। Number two, that is moving. As soon as ये मैग्नेट जो है ये मूवमेंट इसकी बंद कर दी गई, मींस आपके मैग्नेट को बंद कर दिया गया, मूवमेंट बंद कर दी गई, उसको रेस्ट पे ले आए। तो यही उसी समय ऑब्जर्व किया गया कि when magnet comes to rest, magnet जैसे ही रेस्ट पे आता है current ceases to zero. Current जो होती है, जो डिफ्लेक्शन आ रही थी, किसमें डिफ्लेक्शन आ रही थी? उस गैल्वेनोमीटर में, that becomes zero. तो यहाँ से एक कंक्लूजन निकला कि हमारे पास करंट तभी प्रोड्यूस हो रही है जब मैग्नेट मूव कर रहा है। इसका मतलब है movement of magnet is causing the flow of the current. और एक चीज बहुत सोचने वाली ये है कि we have not attached, we have not connected any electrochemical battery or a cell in the circuit. तो इस अगर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल हमने लगाया होता तो हमें लगता कि शायद उस सेल के कारण या बैटरी के कारण करंट मूव कर रही है, बट हमने ऐसी कोई भी डिवाइस सर्किट में नहीं लगाई हुई। हमने तो सिर्फ एक तार लगाई, एक कॉइल लगाई है और साथ में गैल्वेनोमीटर, दो ही तो चीजें हैं। गैल्वेनोमीटर में भी बैटरी नहीं होती है, वो सिर्फ करंट को डिटेक्ट करता है। और करंट पहले कोई करंट नहीं थी, जब मूवमेंट नहीं हो रही थी कंडक्टर के पास मैग्नेट की, तब कोई करंट नहीं थी। जैसे ही मैग्नेट में की मूवमेंट स्टार्ट हुई तो उस करंट में करंट जो है वहाँ पे प्रोड्यूस हुई। तो जो करंट यहाँ पे प्रोड्यूस हो रही है द करंट यहां पे जो है किसके कारण है, the current flowing through the circuit किसके कारण फ्लो कर रही है, when a bar magnet moves, कहां मूव करता है, either towards or away from the coil. जब टूवर्ड्स द कॉइल जाता है या अवे फ्रॉम द कॉइल जाता है तो वहां पे करंट फ्लो करती है, is and that current is known as induced current. इसे क्या कहते हैं, इंड्यूस्ड करंट कहते हैं। तो इंड्यूस्ड करंट क्या हो गई, वो करंट जो प्रोड्यूस हो रही है किसमें, उस कॉइल में, कब, जब उसके पास जो है एक मैग्नेट को मूव करवाया जाता है। Either the magnet is moving towards that coil or that magnet is moving away from the coil. अब रीजन क्या था, एक्सप्लेनेशन क्या थी, हुआ हो क्या रहा था कि अगर ये आपकी कॉइल थी, इस कॉइल में आपने एक गैल्वेनोमीटर लगाया हुआ है, तो भाई हो क्या रहा था कि जैसे ही यहां पे आपके पास ये एक मैग्नेट है, ये मैग्नेट है, ये मैग्नेट का नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। आपको पता है, हमने पढ़ा हुआ है कि मैग्नेट से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलती हैं, फील्ड लाइंस नॉर्थ से बाहर आती हैं, साउथ से अंदर एंटर कर जाती हैं। तो जब मैग्नेटिक लाइंस जो है वो मूव कर रही है, ध्यान से देखिएगा, जब ये magnet toward the coil move कर रहा है तो नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो निकल रही हैं वो इंक्रीज होंगी। किसके लिए इंक्रीज होंगी? फॉर द कॉइल। मतलब जैसे जैसे मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेट जो है वो कॉइल के पास जाएगा, ज्यादा से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उस कॉइल के बीच से पास होंगी। नंबर एक, जैसे ही मैं इस मैग्नेट को इस कॉइल से दूर मूव करवाऊंगा, the number of field lines जो हैं, जो उसके साथ एसोसिएटेड है, कॉइल के साथ जुड़ी हुई हैं, वो फील्ड लाइंस कम होती जाएंगी, उनका नंबर कम होता जाएगा। सो इसके कारण क्या हो रहा है, इसके कारण, इस चेंज के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है उसके कारण उस कॉइल के एंड्स के ऊपर एक बन रहा है पोटेंशियल डिफरेंस। क्या बन रहा है? पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो रहा है। अदरवाइज पोटेंशियल डिफरेंस किसके कारण क्रिएट होता है? बैटरी के कारण नहीं, लेकिन अब किसके कारण हो रहा है? इन फील्ड लाइंस के कारण हो रहा है। कौन सी फील्ड लाइंस के कारण? ये जो है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, इनके कारण क्या हुआ? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के कारण क्या हुआ? यहां पे, यहां एंड्स जो हैं कॉइल के एंड्स पे, यहां और यहां क्या बन गया? इंड्यूस्ड पोटेंशियल डिफरेंस बन गया, इंड्यूस्ड वोल्टेज बन गई, जिसके कारण यहां पे क्या हो गया? यहां पे आपके पास क्रिएट हो गई करंट। और इंड्यूस्ड वोल्टेज के कारण कौन सी करंट आ गई? इंड्यूस्ड करंट आ गई। क्या आ गई भाई? इंड्यूस्ड करंट आ गई। ये थी एक्सप्लेनेशन उसकी। तो यही रीजन था, क्योंकि जैसे ही मूवमेंट खत्म होती है तो चेंज जो पोटेंशियल डिफरेंस में आज आ रही थी वो खत्म हो जाती थी। नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो इंक्रीज या डिक्रीज हो रही थी वो चेंज खत्म हो रही थी। चेंज के कारण ही इंडक्ट इंड्यूस हो रहा था पोटेंशियल डिफरेंस। तो अगर चेंज खत्म हो जाएगी तो पोटेंशियल डिफरेंस जो इंड्यूस हो रहा है उसकी प्रोडक्शन खत्म हो जाएगी। पोटेंशियल डिफरेंस खत्म तो इंड्यूस्ड करंट खत्म। तो इसी कारण दो चीजें हो रही थी, जब मूव हो रहा था मैग्नेट, मूवमेंट ऑफ मैग्नेट हो रही थी तो बन रही थी करंट, और जैसे ही मैग्नेट रेस्ट पे आया, मैग्नेट आया रेस्ट पे, मैग्नेट आया रेस्ट पे तो करंट हो गई सीज, करंट सीजेज, करंट हो गई बनना हो गई बंद, इंड्यूस होना बंद हो गई। भाई ये बन गई आपकी इंडक्शन। तो अब आपका जो टर्म आ गई वो आ गई Electromagnetic InductionFleming's InductionFleming's Right Hand Rule। भाई ये जो फिनोमिनन है, ये जो फिनोमिनन हमने स्टडी किया, द फिनोमिनन किसका फिनोमिनन? तो phenomenon of producing और प्रोडक्शन, किसकी production? Of induced current. Induced current की प्रोडक्शन का जो फिनोमिनन है इन अ कॉइल या किसी भी क्लोज्ड सर्किट में, किसके कारण? ड्यू टू चेंज। किसमें चेंज हुआ? Change in magnetic field lines. किसके कारण? Due to change in magnetic field lines. जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं उनके कारण चेंज हुई, उनके नंबर में कमी या ज्यादा हुई, इंक्रीज या डिक्रीज हुई। इसी फिनोमिनन को क्या कहते हैं? Is known as electromagnetic induction. Electromagnetic induction. तो इसका मतलब है अगर चेंज नहीं होगा तो प्रोडक्शन नहीं होगी। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी चीज है वो क्या है? Relative motion. अगर मूवमेंट नहीं होगी, अगर रिलेटिव मोशन बिटवीन कॉइल नहीं होगा तो पॉसिबल नहीं होगा। तो यहाँ पे एक और हेल्प हमें मिल गई। अब अगर तुम कॉइल को रेस्ट पे रखने की जगह मैग्नेट को रेस्ट में रख देते हो और कॉइल को मूव करवाते हो तो तब भी पॉसिबल है। इसका मतलब है पहले क्या किया गया था? मैग्नेट कर रहा था मूव, प्लस कॉइल थी रेस्ट में, तो तब भी Electromagnetic Induction हो सकती है। दूसरा, अब कॉइल को करवाओ मूव प्लस मैग्नेट को ले आओ रेस्ट में, भाई तब भी हो सकती है आपकी Electromagnetic Induction. तो ये कुछ कंसेप्ट था छोटा सा। अब यहाँ पे जो कॉइल, जो करंट प्रोड्यूस हुई है, जो करंट है, जो यहाँ पे कौन सी करंट प्रोड्यूस हुई है? यहाँ पे करंट प्रोड्यूस हुई है induced current. Induced current produce हुई है। ये जो इंड्यूस्ड करंट है ये किस फैक्टर पे डिपेंड करती है? भाई नंबर एक, ये फैक्टर पे डिपेंड करती है कि नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं कॉइल के, कॉइल के नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं, कितने उसमें सर्कल्स बने हुए हैं, टर्न्स इन that coil. जो कॉइल हम यूज कर रहे हैं उसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं। नंबर दो, जो मैग्नेट आप यूज कर रहे हो उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, वो कितना स्ट्रांग है, strength of that magnet, magnet की स्ट्रेंथ कितनी है। तीसरा, मैं जो आपको बता रहा हूं, जो रीजन बता रहा हूं, रीजन क्या है? Relative motion. तो जो रिलेटिव मोशन है मतलब स्पीड, तो तीसरा फैक्टर है speed with which मैग्नेट मूव्स या मैग्नेट इज मूविंग, ठीक है, मैग्नेट इज मूविंग। तो तीन फैक्टर्स, एक नंबर, नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं कॉइल में, दूसरा स्ट्रेंथ कितनी है मैग्नेट का, स्ट्रॉन्ग कितना है मैग्नेट, और तीसरी चीज स्पीड कितनी है उस मैग्नेट की जिसे हम मूव कर रहे हैं। तो यहां से आपके पास तीन चीजें आपके पास आ गई कि आपके पास तीन फैक्टर्स आ गए जिन पे आपकी करंट मूव करती है। तो ये तो हो गई करंट की। अब जो करंट है वो किस डायरेक्शन में मूव करती है, करंट कितनी है वो तो पता चल गई, अब करंट की डायरेक्शन क्या है। So direction of current, direction of current, तो डायरेक्शन ऑफ करंट कितनी है, तो यहां पे हम यूज करेंगे एक नया rule, Fleming's right hand rule, Fleming's right hand rule. भाई हमने लेफ्ट हैंड रूल पढ़ा, अब राइट हैंड रूल भी वैसा ही है। अब आपने स्ट्रेच करना है राइट हैंड को। अब किसको स्ट्रेच करना है? राइट हैंड को स्ट्रेच करना है। राइट हैंड को आपने इस तरह से स्ट्रेच करना है कि आपके पास जो थंब है, राइट हैंड स्ट्रेच करना है, जो थंब है, जो आपकी फर्स्ट फिंगर है और जो आपकी सेंट्रल फिंगर है, वो तीनों एक दूसरे पे क्या हो जाएं? म्यूचुअली परपेंडिकुलर, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। ठीक, तीनों फैक्टर्स म्यूचुअली परपेंडिकुलर। अब जो थंब है आपका वो भाई रिप्रेजेंट करेगा मोशन को, वो किसकी डायरेक्शन देगा? मोशन की डायरेक्शन देगा। नंबर टू, मोशन की डायरेक्शन देगा। और दूसरा जो आपकी फर्स्ट फिंगर है, जो आपकी फर्स्ट फिंगर है वो आपकी डायरेक्शन देगी मैग्नेटिक फील्ड की, मींस नॉर्थ टू साउथ किस तरह है। तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कौन देगा? First finger. देन जो आपकी सेंट्रल फिंगर है, ये इसे मैं अभी डेमो करके भी बताऊंगा, सेंट्रल फिंगर जो है वो भाई देगी डायरेक्शन ऑफ द करंट। तो क्या हुआ, आपका फ्लेमिंग का रूल क्या कहता है कि अगर आपके पास तीन फैक्टर्स हों, ये, ये आपका थंब है, तो थंब देगा डायरेक्शन ऑफ मोशन, थंब के परपेंडिकुलर आ गई आपकी फर्स्ट फिंगर, ये देगी आपकी फील्ड को। Then the third central finger जो है आपकी, that will give us the direction of the current. तो ये तीन आपके पास चीजें आ गई हैं जिसके आपके पास। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि हाथ को स्ट्रेच कैसे करना है।
तो स्टूडेंट्स, आपको मैं बताता हूं कि कैसे हम राइट हैंड थंब रूल को करके देख सकते हैं, उसका मैं आपको डेमो बताता हूं एक। ये है आपका राइट हैंड। इस राइट हैंड को आपने देखना है, इसी तरह स्ट्रेच करना है जैसे आप लेफ्ट हैंड को स्ट्रेच कर रहे थे in Fleming's left hand rule. तो राइट हैंड रूल में आपने फर्स्ट थ्री फिंगर्स अपनी यूज करनी है इंक्लूडिंग योर थंब। चलिए देखते हैं, ये आपका थंब है, ये आपकी फर्स्ट फिंगर है, ये आपकी सेकेंड फिंगर है। तो ये तीन फिंगर्स आपने ले ली अपनी। अब आप ध्यान से देखिएगा, इनको आपने इस तरह से स्ट्रेच करना है, they are going to be perpendicular to each other. ध्यान से देखिएगा, ये फर्स्ट थंब और फर्स्ट फिंगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। Then your first finger and central finger are perpendicular to each other. Then third one, the ये आपके परपेंडिकुलर हो गया। तो तीनों आपके एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। Now what you are going to have, अब आपने क्या देखना है कि जो आपका थंब है, जो आपका थंब है, that thumb is now giving the direction of the motion. ये थंब किसकी डायरेक्शन दे रहा है? मोशन की डायरेक्शन देगा। जो आपकी फर्स्ट फिंगर है, that your first finger that is giving the direction of the magnetic field. Magnetic field की डायरेक्शन कौन देगा? आपकी first finger. Then the central finger, the last finger that we are using, that finger will give the direction of the electrically induced current. तो हो क्या रहा है, जब आप अपने मैग्नेट को या आपकी कॉइल को रिलेटिवली मूव कर रहे हो, you can keep any one of them at rest. तब क्या होता है कि उनके बीच में एक इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होती है। Due to what? Due to the change in the number of electric field lines associated. क्योंकि जैसे ही मैग्नेट दूर जाएगा, कॉइल से जुड़ी हुई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कम होंगी, और जैसे ही मैग्नेट पास आएगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जुड़ी हुई जो होंगी वो उनकी वैल्यू बढ़ जाएगी। तो इस चेंज के कारण आपका जो मैग्नेटिक नंबर ऑफ जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो चेंज होगा, जिसके कारण आपका इंड्यूस्ड करंट प्रोड्यूस होगी। तो ये आपका जो राइट हैंड रूल है, that will give you the direction of what? That will give you the direction of the current. So your thumb will give you the direction of what? This thumb will give you the direction of the motion. This first finger will give you the direction of the direction of what? The magnetic field, means north to south. And this last, your central finger will give you the direction of, central finger will give you the direction of what? The current. So this is motion, this is magnetic field, and this one is what? This one is your current. तो ये इस तरह से आपके पास ये वैल्यूज आ गई हैं, तो इसे ध्यान से देखिएगा, इसको ध्यान से समझिएगा। सो, चलिए देखते हैं।
ठीक है भाई, तो ये समझ आया आपको? चलिए ठीक है बच्चे, तो आप अब अपना हैंड स्ट्रेच करके देख सकते हो। ठीक है, तो ये आपके पास आ गया और इस आपका यही जो रूल हमने पढ़ा है, यह फ्लेमिंग्स जो राइट हैंड रूल जो हम पढ़ा है, इसे कहते हैं डायनेमो रूल। इसका नाम क्या है? Dynamo rule. और ये रूल जो है ये आगे जाके आपके पास यूज होगा। किसमें यूज होगा? For understanding the concept of electric generator. Electric generator में यूज होगा ये कंसेप्ट, उसको समझने में, मोशन को समझने में। तो ये बात समझ आई आपको? कोई क्वेश्चन है आपके पास यहाँ पे? हाँ खुशी बेटा, क्वेश्चन है? चलिए, अगर कोई भी क्वेश्चन होगा तो मुझे मैसेज कर दीजिएगा। तो thank you, thanks for watching.